सब्सक्राइब कीजिए mechanic gyan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल Mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में है JCB-3DX और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या था, चलिए हम सबसे पहले आपको वो बता दें।
दोस्तों इस JCB में राइट साइड का rear wheel jam हो गया है, मतलब चक्का घूम नहीं रहा है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम इसे ओपन करके देखते हैं और इसमें क्या प्रॉब्लम की वजह से चक्का नहीं घूम पा रहा है और इसका क्या प्रॉब्लम निकलता है, चलिए हम आगे वीडियो में देखते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं JCB के पास और दोस्तों हमने इस JCB का जो टायर जाम था वो टायर हमने ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद दोस्तों अब हमें इस हब को खोलकर देखना है एक्चुअल में ये जाम क्यों हो रहा था, इसका कारण क्या है और क्या प्रॉब्लम निकलता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों, ठीक है। तो देख सकते हैं जैसे ही हम प्लानिटरी हब को हल्का सा पीछे जैसा खींचते हैं तो जो हब के अंदर थोड़ा बहुत ऑयल जो होता है वो आप सबसे पहले आप निकाल लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप धीरे धीरे करके दोनों साइड से उसको प्रेस करके आप प्लानिटरी हब को बाहर निकाल लें। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसे ट्रे में रख देते हैं और चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों प्लानिटरी गियर का जो पिन है वो पिन किनारे किनारे से तीनों जगह पे मार खा गया है, ठीक है। और देखते हैं सन गियर को, तो सन गियर तो ठीक ठाक दिख रहा है बट ऊपर में लॉक नहीं था। चलिए हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद एक्सल को भी बाहर निकाल लेते हैं हम, ठीक है। और एक्सल में भी देखते हैं कि एक्सल में प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। तो देख सकते हैं एक्सल में भी ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम मिल चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पे ये तीन बोल्ट जो है इस पॉकेट के टूट चुके हैं और टूटने की वजह से इस पॉकेट का जो रिंग गियर है उसे लॉक कर रहा है और लॉक करने से वो चक्का नहीं घूम पा रहा है। तो चलिए हम इसे भी ओपन कर लेते हैं और देखते हैं। और चलिए हम एक बार और देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो ये जो प्लानिटरी हब है ये इसकी बॉडी भी क्रैक है। चलिए हम आपको उसकी बॉडी भी दिखाते हैं। पहले चलिए हम इस पॉकेट और रिंग गियर को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने इस पॉकेट के सारे बोल्ट को ओपन कर लिया है और उसके बाद दोस्तों पीछे साइड से थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का उसे पेचकस से बाहर करना है, बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं एक स्लू भी टूटा हुआ है, देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद देख सकते हैं टोटल तीन बोल्ट टूटे हुए हैं, एक तो ऊपर ही दिख रहा है और दो बोल्ट जो है अंदर ही है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो बोल्ट टूट कर मतलब ड्रम में आ गया था और ड्रम में आने की वजह से ड्रम को लॉक कर रहा था। अभी आपको दिखाता हूँ कि किस जगह पे वो लॉक हो रहा था। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो प्लानिटरी गियर है, इसमें कि ये जो ये वाली गियर है, ठीक है, ये जाम है, तो इसकी बेयरिंग भी हमें चेंज करना होगा। और लॉक कहाँ हो रहा था देख सकते हैं, चलिए हम इसे थोड़ा सा घुमा लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये क्रैक हो चुका है और इस जगह पे बोल्ट आकर टकरा गया था और इस वजह से ये ड्रम लॉक हो गया था। तो इस वजह से दोस्तों टायर नहीं घूम रहा था। तो कारण आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आप एक मैकेनिक हैं और सभी टाइप के हैवी व्हीकल एंड मशीनरी का आप काम करते हैं तो आपके लिए mechanic gyan ऐप जो कि प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उस mechanic gyan ऐप में सभी टाइप के पार्ट कैटलॉग मौजूद हैं। आपको jcb का भी पार्ट कैटलॉग मिल जाएगा। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।